गरी पहु की जादूई चूरी और लिपस्टिक सुन्दा सुन्दा चूरी लिपस्टिक ले लो रंग बिरंगी चूरी लिपस्टिक कैलास करी गर्मी और चिर्चिराती धूप में अपनी चूरी और लिपस्टिक बेच रहा होता है लेकिन कोई भी उससे चूड़ी और लिपस्टिक खरीदने नहीं आता है भगवान आज पूरा दिन बीत गया लेकिन अभी तक मेरी चूड़ी और लिपस्टिक की एक भी बोनी नहीं हुई पहले तो मेरी चूड़ी और लिपस्टिक कितनी विक्री होती थी लेकिन जब से नए डिजाइन के बैंगल और लिक्यूड वाले लिपिस्टिक चल गई है तब से हम जैसे गरीब लोगों के बनाये हुए चूड़ी और लिपिस्टिक कोई खड़िता ही नहीं अरे इसी से तो हम लोगों की रोजी रोटी चलती है पता नहीं आज मुझ जैसे गरीब के घर का चूला जलेगा भी या नहीं इसी तरह कैलास करी धूप में अपनी चूड़ी और लिफिस्टिक लेकर घूमता है लेकिन उसकी एक बी चूड़ी और लिफिस्टिक नहीं बिक्ती और वो ठक हार कर वापस अपने घर आने लगता है उसी समय गाडी वालो उस गरीब चोडी वाले को तक्तर बार कर वहां से चला जाता है और इधर घर में गाइतरी के हाथ से उसका मंगा सुत्र टूट कर नीचे गिर जाता है हे मातरानी ये कैसा संकेत है मुझे तो बहुत घवराट हो रही है आप किरपा करके मेरे सुहाग की रक्षा करना भगवान उसी समय गाउं का एक व्यक्ति भागता हुआ उनके घर जाता है और उन्हें कैलास के एक्सिडेंट के ख़बर देता है तभी गायतरी अपनी सास को सल्या और अपनी नरद मालती के साथ होस्पीटल पहुचती है जहां डॉक्टर उनसे कहते है देखिए आपके पती का एक्सिडेंट बहुत ही बुरी तरह से हुआ है इसलिए हम इनको नहीं बचा पाए ये सुनते ही मालती गायतरी को ताने देते हुए बोलती है मिल गई तुमें तसल्ली भाबी आज तुम्हारी बज़े से मेरे भाया मौत के बहुमे चले गए दीदी दीदी आप ऐसा क्यों कह रही हो केलास मेरे भी पती थे और माजी क्या आपको भी लगता है कि केलास जी की मोत की जिम्मेदार मैं हूँ और नहीं तो क्या मेरी मालती बिल्कुल सही कह रही है अरे तुझ जैसी मनहूस की वज़े से आज मेरा बेटा इस दुनिया में नहीं है तेरे इस काले साए की वज़े से मेरे घर में हमेशा के लिए अंधेरा चा गया अपनी सास और ननत के इन तानों को सुनकर लाचार गैतरी फूट फूट कर रोने लगती है और केलास के जाने के बाद उनके घर में दाने दाने तक्के लाले पढ़ने लगते हैं माजी, गर में रासन का एक भी दाना नहीं है, तो मैं क्या बनाऊं? कोईले की राख बना दे, अरे, बहू तो घर की लक्षमी होती है, लेकिन तू तो हमारे घर के लिए कुलक्षनी है, कुलक्षनी, आज तेरी वज़े से मेरे घर की ये हालत है गरीबी और आर्थिक तंगी को देख कर कौसल्या की आँखों में गायतरी का काला रंग खटकने लगता है, जिसकी वज़े से कौसल्या हमेशा गायतरी को खूब खरी-खोटी सुनाती है, और बेचारी गायतरी मातारानी के सामने हमेशा अपने दुखों को बया करती रहती है ए मातारानी, आज मेरी आखों के सामने मेरा परिवार धाने-धाने के लिए तरस रहा है, और मैं गरीब लाचार बहू, अपने परिवार के लिए कुछ नहीं कर पा रही हूँ, मातारानी, क्यों ना मैं भी अपने पती की तरद चूड़ी और लिफ्स्टिक बना कर बेचू निकल जाती है, सुन्दर सुन्दर चूरी और लिफ्स्टिक ले लो, लाल लाल गुलाबी गुलाबी सुन्दर सुन्दर चूरी लिफ्स्टिक ले लो, उसी समय गाउं की एक औरत गायतरी को रोकती है, और उससे कहती है, अरे ओ चूरी और लिफ्स्टिक वाली, क्या दाम ह ये तेरे चूरी और लिफ्श्टिक का सिर्फ 20 रुपे की है बहन जी ये चूरी और लिफ्श्टिक तो बताओ बहन कौनसी वाली दिखाऊं ये लाल वाली ये गुलावी वाली अरे रहने दो मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी ये पुराने जवानी वाली लिफ्स्टिक और चूरी मैं तो तुम्हें इनके 10 रुपे भी ना दूँ इतना बोलकर वह औरत गायतरी को वहां से भगा देती है और गायतरी बेचारी करी धूप में अपनी टोकरी लेकर पूरे गाउं गाउं भूमती है लेकिन उसकी एक भी चूरी और लिफ्स्टिक नहीं बिकती और वह ठक हार कर मातरानी के मंदिर की सीडियों पर आकर बैठ जा ही हो 20 रुपे की है अमा ठीक है बेटी तो मुझे ये लाल वाली चूरियां दे दो इतना सुनते हैं गायतरी जल्दी से अपनी टोकरी में से लाल चूरी निकालती है और उस भुजूर वारत को दे देती है उसी समय वहां पर अचानक से प्रिजली करतने लगती है और बारि नहीं पास में ही मेरा घर है आप वहां चलकर रुख सकती है इतना बोलकर गायतरी उस बुजूर वारत को अपने घर ले जाती है जहां कौसल्या और उसकी ननद माल थी यह देखकर गायतरी को फिर से खरी खोटी सुनाते हैं अरे ओ मनुहूस तेरे दिमाग में क्या भूज भरा है अरे यहां हां भूग से मरे जा रहे हैं उपर से तु अब इस बुढ़िया को लेकर आ गई दर्वाजे पर खरी हुआ बुजूर गौरत यह सब सुन लेती है और अंदर आकर उनसे कहती है सुनो बहन तुम्हारी बहु लाखों में एक है लाखों में इसलिए इसमें इसकी कोई गलती नहीं है वो तो सिर्फ मेरी मदद कर रही है क्यूंकि मेरा घर यहां से बहुत दूर है इसलिए मैं बस आज की रात यहां पर रुकूंगी और कल सुबह होते ही यहां से चली जाओंगी ऐसे ही कुछी देर में बारिस रुक जाती है और गायतरी जल्दी से अपने घर का सारा काम खत्म करके उस बुजूर्ग औरत के लिए खाना लेकर आती है और कहती है यह लीजिया मा थोरा सा खाना खा लीजिये बेटी आओ तुम भी मेरे साथ खाना खालो वैसे भी कल सुबह तुम्हें यहां से चली जाओंगी फिर तुम्हें यह मौका नहीं इतना कहते ही गायतरी उस बुजूर्ग औरत के साथ मिलकर खाना खाती है और खाना खाते ही वह अपने कमरे में जाकर सो जाती है जब अगली सुबह गायतरी उठती है तो वह देखती है कि उसकी टोकडी सुन्दर-सुन्दर डिजाइनर चूरी और लिफश्टिक से भरी लोज बाते किया करती थी तुम्हारी माता रानी और जब भी मुझे कोई सच्चे दिल से याद करता है तो मैं उसकी मदद करने स्वेम आती हूँ और तुम तो मेरी एक सची भक थो तो तुम्हारी मदद करने तो मुझे आना ही था इसलिए बेटी आज के बाद तुम्हें किसी भी तरह की कोई तकलिफ नहीं होगी क्योंकि तुम्हारी इस टोकरी में जितनी भी चूरी और लिप्स्टिक है वह सब अब जादूई हो गई है इसलिए तुम्हेंने जिसे भी बेचोगी मैं उसके सारे दुख दर्द मिटा दू की और तुम्हारी ये जादूई चूरी और लिप्स्टिक कभी खत्म नहीं होगा इसलिए तुम हमेशा लोगों की ऐसे ही मदद करती रहना बेटी एह मतरानी मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा कि आपने मुझे स्वेहम धरसन दिये आपका पहुत बहुत सुक्रिया मत रानी इतना केकर गायतरी अपनी टोकरी उठाकर बजार में चूरी और लिप्स्टिक बेचने चली जाती है जहां उसके पास एक काले रंग की लड़की आती है और गायतरी उसे अपनी टोकरी से एक लिप्स्टिक निकाल कर देती है लिप्स्टिक लगाते ही उस लड़की क गोरे रंग में बदल गया मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है आपका बहुत-बहुत सुक्रिया इतना बोलकर वह लड़की गायतरी को खुसी-खुसी पैसे देकर वहां से चली जाती है उसी समय वहां पर एक दूसरी लड़की आती है जिसके चेहरे पर कई सारे दाग उसी समय गायतरी उसे अपनी टोकरी से गुलाबी कलर की लिवस्टिक निकाल कर देती है जिसे लगाते ही उस लड़की के चेहरे के भी सारे दाग धब्बे साफ हो जाते हैं और वो लड़की पहले से और भी जादा खुबसूरत दिखने लगती है अरे वाह मेरे चेहरे के स नहीं हो रहा था लेकिन आज आपकी यह लिवस्टिक लगाते ही मेरा चेहरा बिल्कुल ठीक हो गया आपका बहुत-बहुत सुक्रिया यह लिजी आपके पैसे ऐसे ही जादूई चूरी और लिवस्टिक का चमतकार देखकर सभी लोग बहुत खुस होते हैं और गायतरी से जादूई चूरी और लिवस्टिक खरीदने लगते हैं और गायतरी अपनी टोकड़ी में से जितनी भी जादूई चूरी और लिवस्टिक निकालकर लोगों को देती उसके पास फिर से उतनी ही लिवस्टिक और चूरी आ जाती और ऐसे ही गायतरी की एक दिन में चार गु तोकडी देखकर कहती है अरे यह क्या तोकडी तो सारी छूरी और लिपश्टिक से भरी हुई है इसका मतलब तेरी आज एक भी बिक्री नहीं हुई लेकिन फिर तुल यह रासन कहां से खरीद कर ले आई माझी माझी आज घूeffective चूरी और लिपश्टिक भी है और उनी पैसों से तो मैं यह रासन खरीद कर लाई हूँ क्योंकि माजी या कोई मामली चूरी और लिप्स्टिक नहीं बल्कि चादुए चूरी और लिप्स्टिक है और मैं पिर से उतनी ही हो जाती है क्या छदुए Uhr लिप्स्टिक और चूरी पर ऐसक कैसे हो सकता है बहू इतना सुनते ही गायतरी उस टौकरी में से कुछ चूरी और लिफ्ष्टिक निकालती है जिसके बाद उस टौकरी के अंदर फिर से उतनी ही चूरी और लिफ्ष्टिक हो जाती है यह चमतकार देखकर उसकी सास को सल्या और ननत मालती ह हैरान हो जाती है और कहती है अरे बावाहू ये तो सच में एक चमतकार ही है हाँ मा मुझे तो अपनी आखो पर विश्वास ही नहीं हो रहा कि सच में ये चादूई चूरी और लिप्स्टिक है यह सब देखकर कौसल्य और मालती बहुत ही खुस हो जाती है और उनके मन से अप अपने लिए सुन्दर सा घर बनबा लेती है और अपनी सास और नंद के साथ खुसी-खुसी उस घर में रहने लगती है लेकिन वह फिर भी लोगों को चूरी और लिप्स्टिक बेचना बंद नहीं करती और ऐसे ही लोगों की मदद करते रहती है जादूई लहंगा और मेक काम करके घर लोट रहे थे तभी पारिस में एक बिदली की तार उनके उपर गिर गई और वही मौके पर ही उनकी मौत हो गई उसके बाद उसकी मा निर्मला ने किसी तरह से अपने आपको संभाला और खुद भूखे रहकर घर चलाने के लिए दिन राथ सिलाई का काम करने सिलाई में भी उतनी कमाई नहीं होती थी निर्मला खुद भूखे रहकर अपनी दोनों बेटियों का पालन पोशन करती थी लेकिन कहते हैं ना गरीबी की मार सबसे बरी मार होती है निर्मला के भूखे रह रहकर काम करने की वज़ह से निर्मला की भी एक दिन मिर्त्यू हो बताओ ना दीदी, दीदी, मा, मा, उठो ना मा नहीं घुरिया, मा अब हमसे कभी बात नहीं करेगी क्योंकि वो अब इस तुरिया से हमेशा हमेशा के लिए जा चुकी है और हम अम अनात हो गए मेरी बेहन, अब हमारा इस तुरिया में कोई नहीं रहा यह बॉलकर दोनों बहने फूट फूट करोने लगती है ऐसे ही कई दिन बीद जाता है बेला ने हिम्मत से अपने आपको किसी तरह से संभाला और अपना और अपनी बहन का पेट पालने के लिए वो भी अपनी मा की तरह सिलाई करने लगी ऐसे ही दिन बीद रहे थे दीदी कब तक काम करती रहोगी अब चलो उठो और खाना खालो देखो बहुत रात हो गई है अब बांकी के काम काल कर ले ना नहीं गुरिया तू खाना खाकर सोजा मुझे तो अभी एक और सूट सिलना बाकी है अगर सिलाई नहीं करूँगी फिर हमारा पेट कैसी भरेगा खाने के लिए मेहनत तो करनी होगी न छोटी ठीक है दीदी फिर मैं भी आपके साथ कपरे सिलने में आपकी मदद करती हूँ और फिर इस तरह से दोनों बहन मिल जुलकर काम करने लगती है ऐसे ही समय बीटता रहा दोनों बहने अब बड़ी हो गई थी अरे ओ बेला बेला अंदर आ जाओ काकी मैं अभी दिदी को बुला कर लाती हूँ अरे ओ बेला मेरी राधा का लहंगा सिल गया है क्या हाँ हाँ काकी सिल गया है लहंगा आखिर मैं भला अपनी सहेली राधा की साधी कैसे भूल सकती हूँ ये लो काकी ये रहा लहंगा अच्छ ठीक है ठीक है सुनो राधा ने तुम दोनों को भी साधी में बुलाया है आ जाना ठीक है काकी हम दोनों बेहने बरात आने से पहले ही पहुँच जाएंगे वो सकतो ठीक है लेकिन थोड़ा दोनों बेहने ढंके कपड़े पहर कराना एक तो काली सी सकल है उपर से ये फटा पुराना कपड़ा अरे बेटी मैं तेरे भले के लिए ही बोल रही हूँ हो सकता है इसी बहाने साधी में आई किसी लड़के वाले को तुम दोनों बेहनों में से कोई एक पसंद आ जाओ वरना इस गरीबी और रंग रूप के साथ तुम दोनों बेहनों का तो ब्या होने से रहा एक तो दोनों अनात हो उपर से ये काले रंग रूप मुझे तो तुम दोनों बेहनों पर बहुत ही तरस आता है पर क्या करूं अच्छा बेटी अब चलती हूं मुझे घर पर बहुत काम है काकी के करवी बाते सुनकर बेला के आखों में आशू आ जाता है अरे मेरी प्यारी दीदी काकी की बातों पर ध्यान मत दो उनका तो काम ही है बोलना अब उ इंसान दिल से अच्छा होना चाहिए। साधी वाले दिन दोनों बहने अपने साप सुत्रे कप्रे पहन कर बारात आने से पहले वहां पहुँच जाती है। तभी उसे देखकर राधा की दाधी बोलती है। तुम्हें देखकर लड़के वाले आखिर क्या सुचेंगे। मेरी बेटी की शादी होने से पहले ही उसका घर बिगारना चाह रही हो। खुद तो तुम दोनों बहनों को कोई लड़का पूछ नहीं रहा। आ गई मुझा कर दूसरों का घर बिगारने के लिए। हाँ बेहन जरा समझाओ इन गरीब और अनात बेहनों को। मुझे तो इन्हें देखकर इन पर बहुत ही तरस आता है। मैंने तो लाग दफा समझाया है। अरे मेरे बेटे दीन अनात से ब्या कर ले। माना की तो बच्चों का बाप है। लेकिन पहली बीवी तो मर चुकी है ना। अब इन गरीब बहनों को तो सपनों का राजकुमार मिलने से रहा। फिर भी न जाने किस बात का घमंड है जो मानने को तयार ही नहीं है। बस कीजी आप लोग आपको हमें उल्टा सिधा बोलने का कोई हग नहीं। लो जी कर लो बात भलाई का तो जवाना ही नहीं रहा। अच्छी बाते तो मिर्ची की तरह ही लगती है। सकल ऐसी है तो इतनी अकर है थोड़ा रंग रूप अच्छा होता फिर पता नहीं क्या करती। यह सब सुनकर बेला की आखों में आशू आ जाता है और वो रोते हुए वहां से नदी के किनारे आ जाती है। बस अब बहुत हो गया। मुझसे अब और बरदास नहीं हो रहा। मैं गरीब हूँ, अनात हूँ, बद सूरत हूँ लेकिन इन सब में मेरी क्या गलती है। अब तो गाउवालों ने ताना मार मार कर मेरा जीना दुस्वार कर दिया है मैं अब और ताने परदास नहीं कर सकती मैं इस जली कटी के साथ नहीं जी सकती या बोलकर बेला नदी में कूदने के लिए जैसे ही अपना पैर पानी में बढ़ाती है नदी के अंदर अपने आप एक रास्ता बन जाता है ये क्या ये अचानक नदी के बीच रास्ता कैसे बन गया तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है बेला तुम इस रास्ते से नदी के बीच में आ जाओ डरो मत आओ बेला उसके बाद बेला उस रास्ते पर चलते हुए नदी के बीच में पहुत जाती है तभी नदी में से फिर से आवाज आती है डरो मत बेला मैं जादूई नदी हूँ मैं कबसे सच्चे और अच्छे लोगों की मदद करना चाह रही थी लेकिन आज तक इहां कोई भी सच्चा इंसान नहीं आया पहली बार तुम आई हो मुझे तुम बहुत ही सच्ची और नेक दिल लगती हो लेकिन ये बताओ तुम इस नदी में कूद कर अपनी जान क्यों देने जा रही थी जान ना दू तो और क्या करूं जादूई नदी माता पिता के मर जाने के बाद मैं और मेरी बेने दोनों अनात हो गए और तो और मेरी काली सुरत की बज़े से मैं जहां भी जाती हूँ लोग मुझे खोब ताने देते हैं हम दोनों बेने तो किसी तरह से सिलाई करके अपना गुजारा कर लेते हैं लेकिन गाओं वालों को यह भी देखा नहीं जाता वो हमेशे मेरे काले रंग की वज़े से मेरी शादी के लिए मुझे ताना देते रहते हैं अच्छा ये बात है तुम चिंता मत करो बेला ये लो ये एक जादूई लहंगा और जादूई मेकप है इस लहंगे से तुम जो कुछ भी मांगोगी तुम्हें वो सब मिल जाएगा और हाँ घर जाकर सबसे पहले तुम इस जादूई मेकप से अपना मेकप करना इस मेकप को लगाते ही तुम्हारा ये काला सा रंग राजकुमारी की तरह सुन्दर हो जाएगा ये सुनकर बेला खुसी खुसी जादूई नदी से जादूई लहंगा और मेकप लेकर घर आ जाती है दीडी आप एक्दम से साधी छोर कर मुझे भी न बताए कहां चली गई थी मुझे आपकी बहुत ही फिकर हो रही थी मुझे पता है आपको लोगों की बातों का बहुत बुरा लग रहा था ना मुझे भी बहुत बुरा लग रहा था मेरा तो मन ऐसा कर रहा था कि जाकर कसकर घूसा मार कर आजाओ उन सब के मूपे अरे दीदी ये आपके हाथ में क्या है इतना सुन्दर लेंगा और मेकप गुडिया देखना अब पूरे गाउवालों की बोलती कैसे बंद हो जाएगी गुडिया ये लेंगा और मेकप जादूई है और ये हमें जादूई नदी ने हम दोनों के लिए दिया है जादूई लेंगा ये कैसे हो सकता है अभी बताती हूँ हे जादूई लेंगे हमें पैसे दो बेला के इतना बोलते ही जादूई लहंगे में से एक परकास हुआ और उससे पैसो की बारिस होने लगी और तुरंत में ही वहाँ पैसो का धेर लग गया अरे वा दीदी ये तो सच मुझ में जादूई लहंगा है दीदी इस मेकप में कौन सा जादू है एक मिनट रुको अभी बताती हूँ इतना बोलकर बेला उस मेकप को अपने चहरे पर लगाती है मेकप लगाते ही बेला बहुत ही सुन्दर लड़की में बदल जाती है अरे वा दीदी आप तो एकदम राजकुमारी लग रही हो राजकुमारी अब देखना हमारे घर के बाहर कैसे आपके लिए लड़कों की लाइन लगती है इस जादूई लहंगे और मेकप की बज़े से आज हमें भी इन समाज में सर उठा कर जीने का हक मिल गया है अब हमें किसी के आगे हाथ पहलाने की जरुरत नहीं परेगी छोटी और नहीं हमें किसी से कम होने का एहसास होगा उसके बाद दोनों बैने उस जादूई लहंगे की मदद से अपने लिए एक अच्छा सा घर मांगती है और फिर जरुरत का सारा सामान भी मांगती है अब उन दोनों के पास किसी भी चीज की कोई कमी नहीं थी उनके पास अब पैसा भी था और सुन्दरता भी वो अब अपने साथ साथ गाउं के और भी गरीब और बेसहारा लोगों की मदद करते हैं कुछी दिनों बाद बेला के लिए एक बहुत ही अच्छे घर से रिष्टा आता है और बेला की साधी पक्की हो जाती है दीदी आप रो रही हो दीदी ये तो खुसी की बात है आज आपकी साधी है अब आपकी साधी हो जाएगी और आप अपने पती के घर चली जाओगी पर छोटी मैं तुम्हारे बिनस असुराल में अपना दिन कैसी बिताओंगी मुझे वहाँ तुम्हारी बहुत याद आएगी अरे दीदी इतना क्यों सोच रही हो जादूई लहंगे की वज़े से अब सब कुछ बहुत ही अच्छा हो चुका है अब हमारे पास किसी भी चीज के कोई कमी नहीं है और अब हमारे पास इतने पैसे हो गए है जिससे मेरी जिनकी भी बहुत ही असानी से कट जाएगी अब आप खोसी खोसी अपने घर जाओ गुडिया जादूई लहंगे से पैसे मांग कर पूरे गाउं को अच्छे से सजाती है पूरा गाउं दोनों बहनों के इस बदले हुए रूप को देखकर हैरान थे बेला कहती है अरे वाह इस लाल लहंगे में तो मेरी बहन बिजले गिरा रही है आप भी बहुत ही प्यारी लग रही हो देदी उसके बाद बारात आती है और बहुत ही धूमधाम से बेला की शादी होती है बीते दिनों जितने लोगों ने भी दोनों बहनों का मजाक उड़ाया था वे बस हक्के बक्के से दोनों बहनों को देखती रह जाते हैं वही शादी में आए लड़के के एक बहुत ही अमीर दोस्त को गुरिया भी पसंद आ जाती है और फिर कुछी दिनों बाद गुरिया की भी शादी हो जाती है और फिर इस तरह दोनों बहने की जिंदगी पूरी तरह से बदल जाती है और दोनों बहने अपने सस्वराल में खुसी खुसी रहने लगती है तो मेरे प्यारे दोस्तों क्यासी लगी आपको मेरी ये कहानी मुझे कमेंट करके जरूर बताए कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करे और हाँ दोस्तो अगर आपने अब तक मेरे चैनल जादूई टीबी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर ले तो मिलती हो ऐसी फिर किसी नई मज़दार जादूई कहाने के साथ तब तक अपना ध्यान रखे बाई बाई दोस्तो